Zombie Apocalypse.
आदर, आदाब, अभिनंदन, आभार। मैं KEHKESHA AMRIN स्वागत करती हूँ आपका मेरे YouTube channel KBC girl Kahkasha Amreen में। तो आज हम 13 और 14 December के important daily one liner series की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। इन दो दिनों में कितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट वन लाइनर के तौर पे वो देखें। नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल में और भी वीडियोस अपलोडेड है, डेली current affairs series में अपलोड करती हूँ, वो ज़रूर देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और मेरे चैनल के साथ जुड़ जाएं, प्लीज़ सपोर्ट करें। तो दोस्तों 13 से 14 December के बीच में जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs है उसमें पहला सवाल है कि सेवेंटियथ मिस यूनिवर्स टाइटल का खिताब किसने जीता है, ठीक है। सत्तरवीं मिस यूनिवर्स, यहाँ पे बात मिस यूनिवर्स की हो रही है तो इसको जीत लिया है भारतीय महिला हरनाज संधू ने, ठीक है। हरनाज संधू ये खिताब जीतने वाली तीसरी भारतीय महिला बन गई हैं, ठीक है, थर्ड इंडियन। तो इससे पहले किसने जीता? तो सबसे पहले 1994 में सुष्मिता सेन ने जीता है, ठीक है, बहुत ही फेमस एक्ट्रेस, और 2000 में इन लारा दत्ता ने जीता है और थर्ड हरनाज संधू बन गई हैं। तो it's really a proud moment for all of us. So next question, हाल ही में किसने FIDE world championship chess championship जीत ली? किसने? फीडे यानी कि फीडे कप किससे जुड़ा होता है? चेस खेल से जुड़ा होता है। सो मैग्नस कार्लसन ने ये खिताब जीत लिया है, फीडे वर्ल्ड चेस चैंपियनशिप को इन्होंने जीत लिया है, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगा। अच्छा, फीडे क्या होता है? तो फीडे इंटरनेशनल चेस फेडरेशन को ही शॉर्ट में हम लोग फीडे बोलते हैं, ठीक है। सो ये इंपॉर्टेंट रहेगा because ये फीडे वर्ल्ड चेस चैंपियनशिप इन्होंने जीता है। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग रिपोर्ट 2021 में भारत कौन से स्थान पर रहा? यहाँ पे बात हो रही है वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग रिपोर्ट, यानी कि इस हिसाब से वर्ल्ड में जितने भी टैलेंट्स हैं उस हिसाब से भारत में कितने टैलेंटेड लोग हैं और भारत किस स्थान पर रहा है, ये इसका शीर्ष हो जाएगा। तो इस पर भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो 56 स्थान पर आया है, ठीक है। ओके, सो मुझे ये क्वेश्चन बताइए कि इस रिपोर्ट के अनुसार सबसे टॉप पर कौन सा देश रहा है, ये इंपॉर्टेंट रहेगा, बताइए मुझे कमेंट करके। नेक्स्ट सवाल है, इंटरनेशनल डे ऑफ न्यूट्रलिटी 2021 कब मनाया गया है? ठीक है, न्यूट्रलिटी यानी कि सब कुछ न्यूट्रल हो जाना, ना तो पॉजिटिव ना तो नेगेटिव, न्यूट्रल होना। तो ये 12 December को मनाया गया है। क्यों मनाया गया है देखते हैं। तो इस हिसाब से अवेयरनेस बढ़ाने के लिए, जागरूकता बढ़ाने के लिए इसे मनाया जाता है ताकि जो इंटरनेशनल रिलेशनशिप है वो न्यूट्रल रहे, कुछ भी मतभेद ना हो। नेक्स्ट सवाल है कि self reliant India employment scheme के तहत सबसे अधिक लाभार्थियों यानी बेनिफिशरीज वाले राज्य की सूची में सबसे शीर्ष पर कौन सा राज्य है? यानी कि ये जो योजना है, स्कीम है सेल्फ रिलायंट इंडिया एम्प्लॉयमेंट स्कीम, इसके तहत सबसे टॉप पर मतलब सबसे ज़्यादा बेनिफिशरीज वाला कौन सा राज्य है? महाराष्ट्र है, कैपिटल मुंबई है, ठीक है, सीएम उद्धव ठाकरे हैं, ठीक है, ओके, इंपॉर्टेंट रहेगा, बेनिफिशरीज की बात हो रही है यहाँ पे, लाभार्थियों। नेक्स्ट सवाल है कि काशी विश्वनाथ कॉरिडोर स्कीम का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? काशी विश्वनाथ कॉरिडोर स्कीम, ठीक है, कॉरिडोर क्या होता है? एक जगह से दूसरी जगह को जोड़ने के लिए जो हम बनाते हैं वो होता है। तो यह परियोजना काशी विश्वनाथ मंदिर को पवित्र गंगा के घाटों से जोड़ती है। इसमें लगभग लगभग 320 मीटर लंबा और 20 मीटर चौड़ा पक्का पैदल मार्ग भी शामिल है। वाराणसी यूपी में बनाया गया है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है, केंद्र सरकार द्वारा किस राज्य में पांच ड्रोन स्कूल स्थापित किए जाएंगे? पांच ड्रोन स्कूल के यहाँ पर बात हो रही है, ठीक है, तो मध्य प्रदेश बिल्कुल सही जवाब है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये बोला है कि मध्य प्रदेश में पांच ड्रोन स्कूल स्थापित किए जाएंगे। वन लाइनर के तौर पे इंपॉर्टेंट है। अच्छा, मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या होती है? भोपाल होती है, सबसे मध्य में इसलिए मध्य प्रदेश है। सीएम कौन है फिलहाल? शिवराज सिंह चौहान जी, ओके, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट सवाल आठवां है कि दिसंबर 2021 में किस शहर में हुनर हाट के चौंतीसवें संस्करण का उद्घाटन किया गया? ठीक है, यहाँ पर बात हो रही है हुनर हाट के चौंतीसवें संस्करण का, ठीक है, इस टाइप का अभी पहले बिहार में हुआ था, अभी ये गुजरात में हुआ है। कैपिटल गांधीनगर है, सीएम है भूपेंद्र भाई पटेल, ठीक है, पहले विजय रूपानी जी थे, वो चेंज हो गए। नेक्स्ट है कि दिसंबर 2021 में कोटक महिंद्रा बैंक ने किसे पाँच वर्ष की अवधि के लिए बैंक का स्वतंत्र निदेशक यानी डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया है? ठीक है, पाँच वर्ष के लिए, तो सही जवाब है आशु सुयाश, ठीक है, तो आयु आशु सुयाश जी को पाँच वर्ष के लिए कोटक महिंद्रा बैंक का भी निदेशक यानी डायरेक्टर जनरल बोल सकते हैं, मैन एमडी और डायरेक्टर जनरल इनको नियुक्त किया गया है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है कोटक महिंद्रा बैंक, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। अच्छा, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है मुझे कमेंट करके बताइए। तो बढ़ते हैं आज के आखिरी और दसवें सवाल की तरफ। तो दसवां सवाल है कि अंतर्राष्ट्रीय सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस यानी international universal health coverage day 2021 कब मनाया गया? 12 दिसंबर को मनाया गया। थीम क्या थी? Leave no one behind when it comes for health, invest in health systems for all, यानी सबके हेल्थ पर आप इन्वेस्ट कीजिए। तो चलिए बढ़ते हैं अब क्विज की तरफ। पिछले क्विज में मैंने पूछा था कि fourth Asian youth para games 2021 में भारत ने कुल कितने पदक जीते? इकतालीस, बिल्कुल सही जवाब है, 41 मेडल जीते हैं भारत ने। अच्छा, आज का सवाल क्या है कि मिस यूनिवर्स टाइटल जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? मैं हरनाज संधू की बात नहीं कर रही हूँ जो कि तीसरी भारतीय महिला बनी है, लेकिन पहली भारतीय महिला कौन बनी जिन्होंने मिस यूनिवर्स टाइटल जीता? Very important and very interesting question, ठीक है, क्योंकि एक भारतीय वापस से बन गई है तो ये अभी सब रिकॉल करना ज़्यादा ज़रूरी है। ओके, तो चलिए अब वीडियो के एंड की तरफ हम आ चुके हैं, तो मिलती हूँ कल नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, bye, stay safe, stay happy, और प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें।